है नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the big bull 420 पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं निफ्टी, Banknifty और Finnifty के बारे में। आज का Market कैसा रहा, आज का Finnifty एक्सपायरी कैसा रहा, इस पर चर्चा होगी। ठीक है, आज का Market काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल Market रहा, अप एंड डाउन कंडीशन देख के लग रहा है कि डोजी कैंडल Banknifty में, निफ्टी 50 में देखा जाए टॉप पर डोजी या हैमर टाइप बना है, और Finnifty की बात की जाए तो सेम एक इन्वर्स हैमर बना है। सो, किस प्रकार का Market रहा है इस पर पूर्ण रूप से अपन इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। अगर आप इस वीडियो पर पहली बार बन रहे हैं, आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लीजिएगा, आपको आगे भी काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले हम बात करने वाले हैं एग्जैक्टली Banknifty के बारे में। Banknifty आज एक गैप अप ओपन हुआ, नीचे गया अच्छा खासा नीचे, देन अच्छा खासा ऊपर, देन अगेन एक जहां ओपन था उसी के आसपास कहीं क्लोज होता हुआ मिला है। So not bad not good, एक अच्छा Market अपने लिए रहा है। आ, अब यहाँ से जो इम्पोर्टेंट होता है, जिस भी दिन आपको एक इस प्रकार डोजी वगैरह देखने को मिल जाए उस दिन आपको इसी प्रकार Market में लेवल्स मार्क करने हैं। उस दिन का हाई, उस दिन का लो, ये आपको इस प्रकार मार्कअप कर लेने हैं। देखो एक चीज को थोड़ा अगर समझ के चले अपन तो बाय द वे Market काफी समय बाद इतना स्ट्रेच्ड हुआ है, मतलब इतना अच्छा खासा बड़ा है। अगर मैं यहाँ से यहाँ तक, सॉरी ये तो फिबोनाची हो गया, अगर मैं यहाँ से यहाँ तक Market स्ट्रेच्ड हुआ था जब बात करूं विदाउट एनी रिट्रेसमेंट तो 2000 पॉइंट का मोमेंटम हमें यहाँ देखने को मिला था। और अगर यहाँ से मैं बात करूं इस, इस लेवल से, तो यहाँ पे अगर बात की जाए तो 2000 ये ग्यारह इक्कीस सौ पॉइंट का मोमेंटम यहाँ देखने को मिला है। देन अगेन जब Market रिट्रेस लिया उसके बाद कंसिस्टेंटली रैली कितना देखने को मिला है समझिएगा, 1800 पॉइंट। इससे पहले जब Market रिट्रेस मतलब आ, कोई कॉल का रैली दिया तो कितना है, मैक्सिमम कितना है, 2000 पॉइंट है ना। आ, थोड़ा और पीछे चले, बाकी इधर तो रिट्रेसमेंट वगैरह दिख रहा है। मतलब ओवरऑल यहाँ पे पिक्चर ये समझना है कि Market इतना तो चल चुका है कि अपनों को एक रेड कैंडल दे सके, मतलब थोड़ा होल्ड कर सके, थोड़ा वेट कर सके। ओके है, पॉजिटिव है, लग रहा है कि अब तो भाई Market जाएगा 46,000 भी जाएगा और इसके ऊपर भी अगर रिट्रेसमेंट करके चला तो एक लंबे टारगेट के लिए हो सकता है। अभी यहाँ से इमीडिएट सेलिंग तो देख ही नहीं सकते, तो हाँ एक रिट्रेसमेंट जरूर बाकी है। अब देखते हैं Market वो आने वाले कल में रिट्रेसमेंट देता है या फिर एक्सपायरी हमारी एक रिट्रेसमेंट की तरह बीतती है, वो एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। जो Market अभी लग रहा है उसमें क्या सिनेरियो रहेगा गाइस, देखो सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट ये समझना होता है, इफ ट्रेंड अगर आपका कुछ इस प्रकार का पॉजिटिव हो।
ओके, ट्रेंड अगर आपका कुछ इस प्रकार का पॉजिटिव हो जैसा आप लोगों को पिछले कुछ समय से देखने को मिल रहा है, तो कंटिन्यूसली में अगर मार्केट गैप अप होता है तो या तो वो गैप फिल करने के बाद बुलिश होता है या वो डायरेक्ट आपको बुलिश मिल जाता है, कुछ इस प्रकार से। यहाँ देखें गैप अप बुलिश, बिकॉज ये 250 पॉइंट से ज़्यादा का गैप अप था, 250 पॉइंट से ज़्यादा का गैप अप मतलब मार्केट का प्रीवियस डे से कोई बहुत बड़ा नाता कनेक्शन उस पर्टिकुलर डे में नहीं होता है। तो यहाँ पे कंसोलिडेशन, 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 आज का मार्केट एक गैप अप, एक गैप तो फिल किया लेकिन प्रीवियस डे का एक सपोर्ट भी लिया, मार्केट 45,000 राउंड लेवल का मार्केट सपोर्ट लिया, देन वापस एक अच्छा बाइंग रैली दिया one sided, then again market आपका नीचे आया 0.5 अराउंड 0.6 पे रुका, देन पूरा यहीं पे क्लोज हो गया, मतलब ओपन के आसपास ही क्लियर कट क्लोज हुआ है। तो यहाँ से क्या व्यू होना चाहिए? अभी भी क्या मार्केट अप ट्रेंड में? द आंसर इज यस। क्या अभी मार्केट नेगेटिव हो गया? द आंसर इज नो। अभी मार्केट क्या कर रहा है? अभी मार्केट न्यूट्रल खड़ा है टॉप पर, अप ट्रेंड के टॉप पर मार्केट जो है न्यूट्रल रहा है आपका। ओके, तो इस चीज को समझिएगा। तो यहां से अपना एक नॉर्मल जो व्यू है मार्केट का वो अगर बात की जाए, अगर कल का मार्केट आपका एक गैप अप ओपन होता है, अगर 250 पॉइंट से छोटा गैप अप है, अपन उस गैप फिलिंग का वेट करेंगे, देन मार्केट में बाइंग लेंगे। इफ मार्केट का वो जो गैप अप है वो 250 पॉइंट अबाव है, देन अपन उसमें एक प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग डायरेक्टली बाइंग कर सकते हैं। अब मान लीजिए मार्केट फ्लैट ओपन होता है और इसी रेंज में है जो कि 45,000 टू 45,650 का है, एक साढ़े छः सौ पॉइंट का रेंज है, तो क्या इस रेंज में मार्केट का कोई क्लियर डायरेक्शन मिलेगा? द आंसर इज नो। इस रेंज में मार्केट का कोई क्लियर डायरेक्शन नहीं मिलेगा। जो बायर्स है उनके स्टॉप लॉस कहाँ हो सकते हैं? अगर इंट्राडे बेस पे देखा जाए तो 45,000 पे ही मार्केट के जो बायर्स है उनके स्टॉप लॉस मुझे नजर आ रहे हैं। रीजन बहुत क्लियर है, मार्केट अगर देखा जाए एक अच्छी बाइंग अभी लास्टली कहाँ से दिया तो वो यही लेवल जहां से मार्केट अच्छी बाइंग प्रोवाइड दिया है। सो ये टोटल मेरा व्यू है। अब मान लो पैंतालीस हजार के नीचे एक बहुत बड़ा गैप डाउन मार्केट हो रहा है, ढाई सौ पॉइंट अबाव का गैप डाउन हो रहा है, देन मार्केट में क्या सिनेरियो होगा? देन मार्केट में थोड़ा सा वेट करेंगे, बेरिश हो जाएंगे। अगर ढाई सौ पॉइंट का गैप डाउन 45,000 के नीचे अगर मार्केट निकल रहा है तो सबसे पहले ही मार्केट में अपना माइंडसेट तो बेरिश कर लेंगे, लेकिन इंतजार करेंगे प्रॉपर प्राइस एक्शन के लिए, एंट्री एग्जिट के लिए प्रॉपर वेट करना पड़ेगा कि हाँ भाई मार्केट वाकई में क्या 45,000 के नीचे सस्टेनेबल है, अगर रुका तो अपन मार्केट में बेरिश। ये मेरा Banknifty का क्लियर कट व्यू है। जब तक 45,000 और 45,615 साढ़े छः सौ रेंज की मार्केट रहेगा तब तक मार्केट का डायरेक्शन क्लियर नहीं हो पाएगा। इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा। आपको इंट्राडे में लाइव में ही कहीं ना कहीं जब मार्केट चल रहा होता है तभी अपने कोई व्यू बनाने पड़ेंगे कि भाई ये जो सप्लाई है, सॉरी ये जो डिमांड है बॉटम की, इस डिमांड पे मार्केट में कितनी ज़्यादा स्ट्रेंथ है, मतलब ऑप्शन डेटा किस प्रकार का है और मार्केट के क्या टेक्निकल है, मार्केट का क्या स्ट्रक्चर है, लाइव में ही आपको डिसाइड करना पड़ेगा। आप क्लोज मार्केट में ये डिसाइड नहीं कर सकते कि इस लेवल पे मार्केट में बाइंग आएगा या सेलिंग आएगा। हाँ ये जरूर है कि अगर ये लेवल ब्रेक हुआ तो अपन क्या कर सकते हैं। तो क्लियर है कि भाई अगर मार्केट 250 से ऊपर गैप अप होता है।
बहुत श्योरिटी के साथ अपन प्राइस एक्शन के साथ बाइंग करेंगे। फ्लैट ओपन होके इसी रेंज में रहता है, अवॉइड करना पड़ेगा। गैप डाउन होता है, इसी रेंज के अंदर गैप डाउन है, इसी रेंज के अंदर है, तब तक के लिए कोई बड़ा व्यू नहीं है। ओके, ये मेरा Banknifty का व्यू है। अब यहाँ पे बात होगी निफ्टी फिफ्टी के व्यू के बारे में, इसी को मैं डे टाइम फ्रेम पर ले जाके समझाऊं तो Nifty fifty all time high, Fin Nifty all time high, bank Nifty all time high, भाई जलवा चल रहा है। निफ्टी फिफ्टी में भी सेम स्थिति है, मार्केट आज अपना एक हाई क्रिएट करके एक इस प्रकार का शूटिंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न बनाया है। इफ अगर नेक्स्ट डे मतलब कल के मार्केट में इस कैंडल के नीचे एक भी कैंडल क्लोज होती है रेड, तो ये एक बेरिश पैटर्न बनता है, आप सभी को पता है, ट्रिपल कैंडलस्टिक पैटर्न होता है। इवनिंग स्टार आई थिंक ऐसा ही कुछ इसका नाम है। तो वही है ओवरऑल कि मार्केट इसका लो ब्रेक करे, मार्केट में जो बायर्स हो इसी के लो के स्टॉप लॉस का लेके बैठे रहेंगे और इसका लो जैसे ही ब्रेक होता है सेलर्स द्वारा नेक्स्ट डे ऑब्वियसली मार्केट में एक बड़ा सेलिंग आ सकता है, because जो यहाँ पे सेलर है वो भी अपना स्टॉप लॉस काट के कहीं ना कहीं सेलिंग में अपना इंटरेस्ट बनाएंगे। ओके, सो ये टेक्निकल इस प्रकार से होता है। फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे मार्केट क्या कर रहा है इस चीज को समझे। ठीक है भाई, नेगेटिव नहीं हुआ है, पॉजिटिव अभी भी खड़ा है, पॉजिटिव टू न्यूट्रल थोड़ा सा दिख रहा है, बड़ा ट्रेंड पॉजिटिव है तो पॉजिटिविटी अपन इसको लेके चलेंगे। कौन से लेवल से इसमें बाइंग आया अगर इसकी बात मैं करूं तो उन्नीस हज़ार तीन सौ, नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के लेवल से मार्केट में एक शार्प बाइंग आया, उसके बाद मार्केट नीचे मूव भी नहीं किया। उसके बाद जब मार्केट ने nineteen thousand four hundred and thirty five, उन्नीस हज़ार चार सौ पैंतीस के लेवल को टच किया, देन कहीं ना कहीं मार्केट थोड़ा नीचे आया। तो अभी अपना मार्केट का क्या व्यू होने वाला है, सेम जो Banknifty का व्यू था, अगर आज का हाई के ऊपर मार्केट गैप अप ओपन हो रहा है, रिट्रेसमेंट के बाद अपन बाइंग में प्लान करेंगे। फ्लैट ओपन होकर इसी रेंज में रह रहा है नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड, उन्नीस हज़ार तीन सौ और उन्नीस हज़ार चार सौ पैंतीस की रेंज में अगर मार्केट रह रहा है तो फिर अपने लिए वो कंसोलिडेशन साइडवेज मार्केट हो जाएगा। अगर मार्केट उन्नीस हज़ार तीन सौ, नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के नीचे गैप डाउन ओपन हो रहा है तो अपन मार्केट में अपना व्यू थोड़ा बहुत बेरिश लेके चल सकते हैं। इसके बाद बात करेंगे अपन Finnifty के बारे में, जिसका आज एक्सपायरी था। इसने आज थोड़ा सा परेशान किया भाई, बट ठीक है, इट्स ओके, मार्केट है, नॉर्मल थिंग एक होता ही है। ठीक है, आज थोड़ा सा Finnifty परेशान किया बट इट्स ओके, प्रॉपर रहा, अपने कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं थी। Market Finnifty का क्या किया, एक अच्छा खासा बाइंग दिया, गैप, गैप अप ओपन हुआ, uh, थोड़ा सा मार्केट नीचे आता है, देन बाइंग क्रिएट करता है two thousand, twenty thousand three hundred and eleven around के लेवल से, ठीक है, वही टेन इलेवन का लेवल, और वहीं से मार्केट बाइंग करके एक अच्छा खासा हाई बनाता है अपना, लगभग जो है twenty thousand five hundred and seventy five का। ओके, तो ये दो रेंज अपने लिए मार्केट क्रिएट करता है। डे टाइम फ्रेम पर इसको देखा जाए तो एक इनवर्स हैमर की तरह यहाँ पे आकृति मिल रही है। मतलब ओवरऑल देखा जाए ना तो तीनों इंडिसेस, मतलब आपका Nifty, Banknifty, Finnifty, तीनों पर टॉप पे कुछ ऐसा पैटर्न बना है जो मार्केट को रिवर्स कर सकता है या मार्केट को कंटिन्यू कर सकता है। तो थोड़ा सा यहाँ पे होल्ड हो सकता है, प्रोबेबिलिटी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब देखते हैं क्या स्थिति यहाँ पे मार्केट दे रहा है। निफ्टी फिन सर्विस का अगर सीन देखा जाए।
तो यहाँ से ठीक है, एक पैरेलल चैनल तो शो हो ही रहा है, उसमें तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन अभी मार्केट ये भी बता रहा है कि भाई अभी भी मार्केट में जान बाकी, अभी भी मार्केट यहाँ से बेरिश बुलिश शो नहीं है। ठीक है, इस चीज़ को समझिएगा। बढ़िया भाई। ओके नॉट बैड तो इस प्रकार से एक पैरेलल चैनल दिख रहा है। इसमें क्या सीन है? भाई, इसमें भी बहुत बड़ा रेंज मार्केट दिया है। 300 पॉइंट अराउंड का रेंज निफ्टी फिन क्रिएट कर चुका है अपने लिए। तो यहाँ पे अपन क्या करेंगे? बीस हज़ार तीन सौ ट्वेंटी थाउज़ेंड थ्री हंड्रेड के नीचे market gap up gap down open हो रहा है। मार्केट में थोड़ा सा बेरिशनेस रहेगा। अगर मार्केट क्या करता है, आप इतना समझ लीजिएगा फ्लैट ओपन होके एटलीस्ट अपना जो लास्ट स्विंग ये क्रिएट किया है बायर्स के लिए सेलर्स वाला मतलब ये वाला लेवल 20,470 के ऊपर मतलब फ्लैट ओपन होने के बाद मार्केट अगर बीस हज़ार चार सौ सत्तर का लेवल ब्रेकआउट कर रहा है तो भी मार्केट में बाइंग कंटिन्यू होगी। और आज की आज का जो मार्केट का एग्जैक्टली क्या बोलते हैं इसको? हाई है, इसी के ऊपर ही मार्केट ओपन हो रहा है, फिर तो एक शानदार बाइंग का एक्सपेक्ट रहेगा। सो ओवरऑल इंपॉर्टेंट लेवल कौन कौन से हैं? आज का डे हाई 20,600 अराउंड का लेवल, आज का डे लो 20,300 का लेवल, और ये आज का मिड जो बना है इसने 20,470। ये लेवल मेरे लिए as a support as a resistance work करेंगे पर्टिकुलर डे के अंदर। कल एग्जैक्टली वेडनेसडे है, देखते हैं कल का मार्केट किस प्रकार का होता है। गाइज अगर ये शॉर्ट, अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा, ये वीडियो आपके लिए अच्छा रहा है, अगर इस वीडियो से आपको मार्केट का थोड़ा सा समझ हुआ है कि मार्केट किस प्रकार कर रहा है, सो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करके एक छोटा सा आपका कमेंट जरूर लिखिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। सो ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिए, मस्त रहिए, जुड़े रहिए the big bull four two zero के साथ। मिलते हैं कल मॉर्निंग लाइव में इसी चैनल पे। आपको नहीं पता, अपन डेली इसी चैनल पे मैं मंडे टू फ्राइडे मॉर्निंग नौ से तीन में तीन बजे तक लाइव भी आते हैं, तो आप हमारे साथ लाइव में भी जुड़ सकते हैं। Okay, bye bye, take care, ध्यान रखिए, मस्त रहिए, जुड़े रहिए the big bull four two zero के साथ।